अगले कॉलर है हमारे साथ बादल सिंग जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार मेरी बाद द्यानते सुनना जी तीन चार सवाल है मेरी बोलिए एक तो मेरे फूर पुआजिन इतना बनता है कोशी रखाता हूं उसकी उसकी असलीटी बन जाती है जी ठीक है कबज बहुत जाद है एक शीर में शीर में शक्तर रहता है जी दिल की दरकन तेज हो जाती है कभी बीपी कम हो जाता है कभी जादा हो जाता है जी कि एक शिरीर में बहुत जादे दर्द हैं जी और काम कुछ जो जो कुछ भी खाता हूं उसका वो चलेशा सा बनगे बार निकल जाता है उल्टी के मटची कबज तो बहुत जादे है शलेशा बहुत जादा निकलता है आपके उम्र क्या है उमर मेरी 52 साल है जी अर मैंने जो ट जो द्वाई मंगवाई थी एक तो ये जेतुन का शिर्का ठीक है और लस्तन का रस और उसका निम्बू का और अद्रक का रस है वो बताया था या ठीक है बहुत आपको फाइदा दे और काफी बिगड गया है कि थोड़ा सबर करें गरम पानी प्या करें पांच बार और दे कि ये तो लेते ही रहें जो आप ले रहें निसका जो चक्कर आते हैं इसके लिए आप ये एक्सेसाइज ये तीन मिनिट और एक ये ऐसे पूरी तरह मोड़ें इसे ये भी तीन मिनिट करना शुरू करें और दस दिन में इसका रिजल्ट देखें कि कि आपको कितना फाइदा है चक्करों में खास दोर पर देखें मर्स तो आपको बहुत ज्यादा है लेकिन उससे भी ज्यादा घवराट हो गई आपको और भगवाद से मदद भी वांगा करें सौफ काया करें खार खाने के बाद दो चम्मच और यह आता है मुरब्बा बेल का मुरब्बा पत्तर बेल का ये पीस रोजाना सुबह को खालिया करें खाली पेट और थोड़ा थोड़ा फाइदे की उमीद रखें थोड़ा थोड़ा एकदम से नहीं होगा जो इलाज करना चाहते हैं करिए लेकिन ये साथ में लीजे सब छोड़ कर मत लीजे और कमस कम महीना दो महीना इलाज जरूर करें इतना फाइदा लगने लगए कि आपको इत्मिनान आने लगए देखिए महीना तो लगता है इतना फाइदा होने में क महीना तो निकलने दीजे और मदद भी मागए भगवान से और माता जी या घर में जो बुजर्ग हो उनसे दुआ कराईए उनकी दुआ बहुत कीमती है और अपना ख्यार लगे आपको फाइदा मुम्किन है जी हकीम साब इनका ये भी कहना है क्या ये आवले का इस्तमाल कर सक सबड़ मुम्किन है लगविड़ मैं लगवान कैम जी है जी है क्या शबड़ मुम्किन है पुआ है